Hello students, welcome to my channel Maths with Pooja आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ क्लास 10th के स्टूडेंट्स के लिए सेंपल पेपर का सोलुशन वो सेंपल पेपर जो CBSC ने इशू किया है आपके लिए और इसको आपको सॉल्व करने से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने final और pre-board exams की preparation के लिए और ये हमारे solution का बिटा first part होगा lectures अच्छे लगते हैं, समझ आते हैं तो subscribe जरूर करें चैनल को, friends को share भी करें मैंने आप सभी के लिए case study questions की series भी start की हुई है जिसका link मैं आपको description box में दे दूँगी और एक बात और मैं आपको यहां कहना चाहूंगी कि आप लोग daily, daily 6 p.m. to 7 p.m. पर मुझे unacademy पर भी live join कर सकते हो daily 6 p.m. to 7 p.m. और ये classes बिलकुल free है class 10 के students के लिए classes में conduct करती हूँ जहां मैं आपको, आपका सारा syllabus, आपके poll कराती हूँ तरह तरह की quiz में वहां conduct करती हूँ तो आप जादा से जादा बच्चे वहां पर मुझे 6 p.m. to 7 p.m. daily join कर सकते class का link आपको description box में मिल जाएगा और ये classes में फिर से remind करा दूँ कि आपके लिए बिलकुल free है कोई भी charge आपको इसके लिए नहीं देना है अब हम अपना start करते हैं sample question paper जो की class 10th का है session 2023-24 standard का paper है ये maths का दो maths है आपके basic and standard और इसका code 041 है 80 marks का paper है 3 hours का आपका maximum time है जल्दी से instructions देख लेते हैं इस question paper में 5 section है A, B, C, D, E A section में 20 questions है 1 mark के B section में 5 questions है 2 mark के जिन में आपको internal choice मिलेगी C section में 6 questions है each question carry 3 marks D section में 4 questions है और हर question के 5 number है E section में 3 case study based integrated units होंगी हर question 4 number का होगा उनके sub parts होंगे यानि कि अगर हम एक question की बात करते है तो उसके 3 parts होंगे 1 1 और 2 marks के और इस 2 marks वाले में आपको internal choice भी मिलती है यह देख लो and 2 questions of 2 marks has been provided and internal choice has been provided in 2 marks question of the section number E और है उन्हें उन्हें बोला है कि draw neat figures wherever required यहां बीच में बीच में थोड़ा सा मैंने आपको को शायद skip कर गई हूं मैं एक बार फिर से बता देती हूं कि जो अपना case study question है वो 1 1 & 2 marks का होगा और सभी questions all questions are compulsory however internal choice in two questions of five marks पाच पाच नमबर के दो question में आपको वो मिलेगी choice मिलेगी three marks के दो-दो question में choice मिलेगी और two marks के भी मतलब section B C और D में आपको internal choice मिलेगी clear है पाई को आपने 22 by 7 लेना है जब तक आपको examiner बोल नहीं देता है clear हो गया यह सारी instructions मुझे लगता भी तक आपने देख भी ली होंगी तो अब हम अपना section number A से start करते हैं बहुत आराम से बड़े प्यार से आपने questions को देखना है कोई doubt है कोई query है तो मुझे comment box में जरूर आपने लिखना है चलिए पहला question देखते हैं if two positive integers A and B are written as A is equal to x cube y square and B is equal to x y cube ध्यान देंगे A है x cube y square B है x into y cube और यह जो आपके x और y है these are prime numbers अब यह पूछ क्या रहा है उस बात पे focus करना है the result obtained by dividing the product of two positive integers जो आपके दोनों integers हैं A और B उनकी product को divide करें by the LCM of A, B से अगर हम इन दोनों की product को इनी के LCM से divide करते हैं तो क्या answer आएगा clear means यानि कि हमें पहले इन दोनों numbers का क्या निकालना है LCM और LCM मैंने क्या बताया है कि सभी factors की highest power की product तो दोनों का एक factor तो X है लेकिन X की power यहां 3 है और यहां 1 है तो X power 3 आ जाएगा Y यहां भी है अगर कोई factor पहले वाले में होता दूसरे में नहीं होता तो हम उसको भी लेते ठीक है एक भी factor को छोड़ना नहीं है LCM में जब हम HCF calculate करते हैं तो हम common factors लेकर चलते हैं जब हम HCF calculate करते हैं तो हम common factor लेकर चलते हैं लेकिन LCM के अंदर हम all factors को लेकर चलते हैं तो Y आ जाएगा दूसरा factor और Y की power इधर 2 है और इधर 3 है तो यहां 3 तो LCM आ जाएगा X cube Y cube अब हम यहां चलते हैं प्रूव को इस division को calculate करते हैं A और B की product तो A की value है X cube Y square ठीक है यह दिख रहा है यहां पर उपर अपना statement पर आप देख लो A है X cube Y square B है X Y cube तो into में आ जाएगा X Y cube और LCM है मेरा X cube Y cube खरदो divide X cube से X cube cancel Y cube से Y cube इधर X बच गया और इधर Y square तो X Y square मेरा answer आएगा जो की option number B है तो बिल्कुल आसान सा आपका question था और question number second भी बिल्कुल ही आसान है जल्दी से देखते हैं the linear polynomial the given linear polynomial hedge ये polynomial है जिसका ये graph बना हुआ है इसके कितने zeros है हम सबको पता है कोई भी graph X axis को जितनी जगें कट करता है उतनी उसकी zeros होती है तो ये X axis को एक ही जगें कट कर रहा है तो एक ही zero है और वो zero क्या है 3 point है ये 3,0 लिखा हुआ था यहां तो ये आपका option हो जाएगा कि इसकी केवल एक zero है और वो zero three है दो zero तो हो नहीं सकते क्योंकि graph दो जगें नहीं कट कर रहा है एक जगें कट कर रहा है तो नो भी नहीं आएगा और four zero हो नहीं सकता यहां देखना होता X axis पर ये कहां कट कर रहा है third question पर चलते हैं ये है बिटा third question the lines representing the given pair of linear equations are non-intersecting दिख रहा है दोनों lines parallel दिख रही है ये first line की equation है और ये second line की which of the following statements is true जब lines parallel होती है तो A1 by A2 is equal to B1 by B2 and not equal to C1 by C2 होता है तो option number B मेरा correct हो जाएगा अगर मैं इस उपर वाले option की बात करूं सारा समझा देती हूँ तो ये आपका coincident होगा और आपके infinite solution होगे और इन नीचे वाली दोनों conditions में line आपकी intersecting हो जाएगी और आपका unique solution होगा तो फिलहाल हमारा जो question है उसके according तो second option is correct fourth question पे आजाओ the nature of the roots of the quadratic equation 9x square minus 6x minus 2 is equal to 0 का root कैसे होंगे तो इस equation को compare कर लीजिए एक minute इस equation को compare कर लीजिए a x square plus b x plus c is equal to 0 से 9x square minus 6x minus 2 is equal to 0 तो a की value 9 हो गई b की value minus 6 हो गई और c की value minus 2 अब roots का nature निकालने के लिए आपको निकालना है discriminant जो की होता है b square minus 4ac b है minus 6 square 4a कितना है 9c कितना है minus 2 ये बन गया 36 plus 72 है ना 4,9 जा 36,36,2 जा 72 दोनों minus मिलके plus हो गए 108 positive आ गया और जब discriminant positive होता है तो दोनों roots different होते हैं और real होते हैं तो option number c correct हो जाएगा two distinct real roots fifth question पर आजाएए two ap have the same common difference दो ap है अलग-अलग है लेकिन दोनों का common difference same है first term अलग-अलग है the first term of one of these is minus 1 अगर एक की first term minus 1 है तो common difference d है and that of the other is minus 8 और दूसरी ap की जो first term है वो minus 8 है और common difference आपका d है clear होगी बात यहां तक find the difference between the difference between their fourth term is अब पहले वाले की fourth term a4 ले लेंगे दूसरे वाले की fourth term को capital a4 ले लेंगे clear है a4 का formula होता है a plus 3d a छोटा d भी छोटा लेकिन इधर वाले में a capital लेंगे a plus 3d और यह इनका addition नहीं निकालना था एक मिनट इनका addition नहीं निकालना था इनका difference निकालना था यह मैंने गलत sign यहां लगा दिया इनका difference निकालना था तो a plus 3d minus a minus 3d यह d सेम है क्योंकि बुकवाले ने खुद बोला है एक्जामिनर ने खुद बोला है कि यह common difference same है तो बेटा 3D से 3D cancel हो गया और यह आपके पास क्या बच गया A minus A A कितना है minus 1 और यह कितना है minus 8 minus 1 plus 8 7 आ जाएगा आपका option देख लीजिए कौन सा है यह option number C है तो यह था 5th question 6th पर चलते हैं अब देखते हैं question number 6 What is the ratio in which the line segment joining 2, minus 3 and 5,6 is divided by x-axis एक blank page ले ले लेते हैं वहाँ पर मैं आपको यह points भी plot करके दिखाती हूँ देखो points क्या है points है 2 minus 3 और 5,6 तो x2 और y minus 3 कोई यहाँ पर आपको मिलेगा clear है अगर मैं इसको a नाम दे दू और x5 और y6 है तो कोई यहाँ पर आपको वो point मिलेगा हमें कोई necessity नहीं है one mark का question है हमने सिरफ answer देना है लेकिन हमने understand भी करना maybe कि यही two marks में आ जाए तो a को जब मैं b से मिलाऊंगी तो कहीं ना कहीं यह x-axis पर cut करेंगे और यहाँ पर जो भी point c है वो इनको किस ratio में divide कर रहा है this is the question तो जब भी इस तरह का question आए तो जल्दी से एक rough diagram आप अपना खुद का ऐसे बना सकते हो two marks में आ जाए तो exam में भी बना दो यह c point है उधर ले सकते हो आपका मन करें कि इस रेशो में इसको divide कर रहा है समझ में आ रही है मेरी बात तो जब x-axis पर कोई point लाई करता है तो उसके coordinates x,0 होते हैं तो c के coordinates हो गए x,0 ratio हमने माल लिया k ratio 1 है अब केवल ratio बतानी है केवल ratio बतानी है तो मुझे k की value चाहिए तो k की value के लिए मैं section formula में y वाला concept यूज करूँगी कि y is equal to m1 y2 plus m2 y1 by m1 plus m2 क्यों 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 कि y की value इधर 0 है और m1 की जगें आप k लगा दो तो k को भई अब आप किस से multiply करोगे 6 से तो k into 6 और 1 को किस से multiply करोगे minus 3 से 1 into minus 3 और divided by k plus 1 अब देखो क्या होगा ये k plus 1 तो इधर चला जाएगा 0 right side में बच जाएगा 6k minus 3 3 को left में ले जाओ 3 is equal to 6k k is equal to 3 by 6 यानि 1 by 2 जब आपकी k की value 1 by 2 आ जाती है तो आपका जो ratio है वो k ratio 1 है यानि 1 by 2 ratio 1 है यानि 1 ratio 2 आ जाएगा जब आप actual में question करते हो after practice तो इतना time नहीं लगता है मैं पूरा detail में आपको explain कर रही हूँ तो यहाँ पर time लग रहा है नहीं तो आपने बस ये उठाना है यहाँ put करना direct verbal calculate करके 1 ratio 2 आपका आ जाएगा देखो कौन सा option है ये ये आपका option number A है clear हो गया 7th question पर आ जाओ a point is at a distance of 5 units from the origin अगर ये मेरा इधर ले ले लेते अगर ये मेरा coordinate system है और ये origin है तो origin से 5 unit की distance पर एक point है clear हो गया कहीं भी हो सकता है मालो यहाँ हो गया और ये distance कितनी हो गए पांच होगी कोई दिकत नहीं how many such points lie in the third quadrant third quadrant में ये है third quadrant में ऐसे कितने point लाई करेंगे जब भी ऐसा कोई question आए तो ये पूरा अगर आप लोगे तो एक circle बन जाएगा हर circle का हर point इस से 5 की distance पर है यहाँ से लेकिन जब मैं third quadrant की बात करती हूँ जब मैं third quadrant की बात करती हूँ तो third quadrant में ये area जो मैंने अब डाग किया ये पड़ेगा ये arc पड़ेगी और इस arc पर भी infinite points हैं तो मेरा answer आ जाएगा infinitely many ठीक है अब चलते हैं question number 8 पर इसको आपने बड़े ध्यान से समझना है in triangle ABC DE is parallel to AB ये DE और AB दोनो parallel है clear हो गया ये दोनो parallel है AB is equal to A DE is equal to X BE यानि कि ये वाली distance है अपनी B और EC यानि कि ये वाली distance है अपनी C clear है then X expressed in terms of AB and CH अब मेरी बात को सुनना 6th chapter हमने उसमें अच्छे से क्या देखा है कि जब भी ऐसा कोई triangle है और इस side के parallel ये वाली side है तो ये उपर वाला triangle इस main triangle के similar होता है always क्योंकि ये angle तो common होता है ये दोनो angles corresponding होते हैं ये दोनों भी तो AA criteria से ये दोनों triangles हमारे always क्या हो जाते हैं similar हो जाते हैं तो अब आप यहां आ जाओ तो triangle DEC सुननो मेरी बात triangle D उल्टा ले गई मैं DCE ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता DCE is similar to triangle ACB DCE is similar to ACB clear हो गया और जब दो triangle similar होते हैं तो उनकी corresponding sides की ratio equal होती है अब ध्यान देंगे DC की हमें कोई जोरत नहीं है तो मैं लोंगी DE by AB DE by AB is equal to CE by CB is equal to CE ये पीछे की दोनों और by CB इनकी values पूट कर दो and you will get the answer DE कितना है? X है ABA है CE की value C है और बेटा जब मैं CB की बात करती हूँ तो ये B plus C है clear हो गया? cross multiply करो हमें X की value निकालनी है तो A को right side में ले जाओ तो आजाएगा X is equal to AC by B plus C चेक करो कौन सा option है? option number B आजाता है logic समझ आया? जब भी इस तरह का question आया तो ये बात आपने ध्यान रखनी है चलिए आगे आजाते हैं हम अपने next question पर ये है question number 9 फिर इसको मैं थोड़ा उपर कर लेती ताके आपको अच्छे से दिखाई दे question number 9 क्या कहता है? if O is a center of a circle ये center है code PQ makes an angle of 50 degree with the tangent PR देखो ये तो PQ code है ये PR tangent है और बेटा जी दोनों के बीच में 50 degree का angle है is it okay? लेकिन एक बात और सुन लो ऐसे ही अगर कोई circle है ऐसे ही कोई tangent जा रहा है और ये radius है तो ये always इस पे क्या होता है? परपेंडिकुलर तो अब देखो O P तो radius है PR tangent है तो ये पूरा angle कितना होगा? 90 लेकिन 90 में से ये इतना angle कितना बचता है? 50 degree clear है? समझ में आरी है मेरी बात बहुँ ये वाला angle 50 है तो ये वाला angle कितना बच जाएगा? 40 angle O P क्याव सुन रहे हैं आप मेरी बात को angle O P क्याव अंदर वाला ये इतना angle कितना बच जाएगा? 40 एक बार इसको clean करके दो बारां से यही बात में फिर बता देती हूँ कि इस code ने इस tangent के साथ जो angle बनाया वो 50 है तो जो ये अंदर वाला है ये 40 बचेगा क्योंकि ये complete angle 90 है अब सुनो मेरी बात ध्यान से triangle O P क्याव में O P radius है O क्याव भी radius है और ये पूरा एक triangle में जब दो sides equal है तो third जो दोनो angles होंगे दोनो sides के जो opposite angles होंगे वो भी equal होंगे तो ये angle भी कितने का आ जाएगा? 40 degree यहाँ तक की खानी समझा गी करना क्या था? Then the angle subtended by the code at the center तो code ने center पर कितना angle बनाया वो आपने बताना है तो ये code है P क्यों इसने जो center पर angle बनाया वो ये है ये बताना है तो ये बाहर वाला 50 था ये 40 था ये भी 40 आएगा क्योंकि दो रेडियस के opposite angle है triangle के दो angles का sum 80 आ गया तो third angle 180 में माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा? 100 degree आ जाएगा तो angle P ओके ओकी value 100 आएगी जो कि आपका option number B है clear हो गया? next question पर चलते हैं ये है बच्चे question number 10 एक quadrilateral P क्या हुआ रहे से drawn to circumscribe a circle एक ये circle है इस circle को एक quadrilateral ने circumscribe किया हुआ है इनकी सबकी sides आपको given है P क्याओ 12 एक क्याओ 15 ने RS है तो SP आपने बताना है ये अगर आप ध्यान से देखोगे तो area related to circle में एक question भी है जे theorem भी आप इसको कह सकते हो कि जब इस तरह से किसी circle को कोई quadrilateral circumscribe करता है तो opposite sides का sum सुन लो ध्यान से P क्याओ प्लस SR is equal to PS प्लस क्याओ आर तो P क्याओ कितना है 12 है SR कितना है 14 है PS हमें पता नहीं है क्याओ आर कितना है 15 है तो ये 26 हो गया ये 12 है बहिया और ये 15 लेफ्ट में आएगा बिटा जी तो minus हो जाएगा और PS की value कितनी आ जाएगी 11 cm जो की option number D है तो छोटोटे logic छोटोटे ट्रिक्स अगर आपको याद है तो आप easily अपने questions कर सकते हो बीच में मैं एक बार फिर से अपने सभी बच्चों को याद दिलाना चाहूंगी कि आप लोग मुझे unacademy पर भी join कर सकते हो daily 6 pm to 7 pm हमने अभी एक दिन पहले ही cash rewards पर based भी quiz conduct की थी जिसमें मैंने अपने students को 175 और 50 रुपीज का price भी दिया था जिन्होंने quiz में first, second और third position ली थी ये classes totally free है class 10th के लिए मैं ये classes conduct करती हूँ तो आप वहाँ पर ये classes में मुझे join कर सकते हैं class का जो link है वो आपको इसी lecture के description box में मिल जाएगा ठीक है? चलिए अब हम चलते हैं question number 11 पर बड़े ही असान असान से question है कोई जादा नहीं थोड़ा घुमा देते हैं sample paper में बात को और कुछ नहीं है sin theta a by b दे रखा है तो cos theta निकालना है हम सब को पता है cos theta होता है 1 minus sin square theta का under root sin theta a by b है तो sin square theta हो जाएगा a square by b square इसको इदर cross करो तो b square minus a square by b square पूरे का under root under root multiplication और division में separate हो जाता है तो उपर वाले का अलग कर दो उपर तो क्योंकि 2 terms का combination है तो ऐसे ही रह जाएगा और नीचे जब b square का under root करोगे तो b आ जाएगा तो b square minus a square का under root b यह आपका option number c है कोई भी query है मुझे जरूर लिखें telegram पर group है आप मुझे join कर सकते हो 12th question पर आ जाएए secant a plus tangent a into 1 minus sin तो आपने secant वाली term को cost sign में बदलना है 1 by cost a tangent को भी देखो सबसे easy रहती है sign cost की जो properties होती है वो बच्चों को जल्दी भी याद हो जाती है तो इस वज़े से सब चीजों को sign cost में बदलने तो हमें आसान रहता है question को solo करना बस main बात यही है यहां cost a को lcm ले लो तो उपर तो बनेगा 1 plus sign a bracket में 1 minus sign a चल रहा है तो यह तो a plus b into a minus b तो यह बन जाएगा a square minus b square यानि की 1 का square तो 1 और sign a का यह जो जो 1 minus sign square a क्या होता है cost square a और 1 cost a नीचे है cost से cost cancel और आपका answer cost a आ जाएगा ढूंडो cost a कहा है छुप गया cost a d option है solution देख लिजे मैं आसे raise कर देती हूँ और आप देखेंगे तो आपका जो यह d option था यह देख लो बच्चे एक बड़ यह था cost a question number 13 पर चलते हैं a pole of if a pole 6 meter high casts a shadow to root 3 meter long on the ground then the sun elevation is इस तरह का question समझने के लिए देखो यह एक pole है जिसकी height 6 meter है और कहीं से इस पर ऐसे sun light अपना पड़ रहे यह अपना sun है और यहाँ light अगर पड़ती है तो इसकी shadow यहाँ जाएगी clear है बात को समझना a b pole है b c इसकी shadow है जो 2 root 3 है तो यह जो sun यहाँ horizontal के साथ जो angle बनाता है यह वाला a b c a यह sun elevation होता है जब भी आप से sun elevation पूछा जाए तो angle theta आपने बताना है जो sunlight अर्थ के साथ अपना बनाती है inclined करती है इस angle पर होती है तो theta बताना है बिल्कुल simple question है यह perpendicular और यह base और theta आपने निकालना है तो tangent theta क्या होता है perpendicular by base perpendicular 6 है 2 root 3 2 3 जा 6 और देखो tangent theta की value आ गई 3 by root 3 3 से root 3 को cancel करोगे root 3 तो यह अपना कितना आ जाएगा tangent 60 degree तो theta की value 60 degree आ जाएगी जो की बिटा आपका option number a है और 14th question पर आ जाते है उपर ले चलते हैं इसको देखो अब ज़रा if the perimeter and area of a circle are numerically equal than the radius of circle NCIT का question है circle का perimeter 2 pi r होता है और area pi r square अगर दोनों equal है तो radius की value निकालो हम direct कर लेते हैं वैसे तो left में लाके करना चाहिए pi से pi cancel कर दो r से r इधर 2 बचेगा और इधर r और radius की value 2 आ जाएगी वैसे ये question कैसे होगा कि 2 pi r is equal to pi r square तो 2 pi r minus pi r square या बलकि ऐसा करो उस तरफ ले जाओ तो pi r square minus 2 pi r is equal to 0 pi r को common लिया तो r minus 2 pi तो या तो इसको 0 करेंगे या जिसको 0 करेंगे तो radius 0 आएगा जो possible नहीं है और यहां जब 0 करेंगे तो r की value 2 आ जाएगी जो की already अपनी आ चुकी है next question पर चलते हैं अब देखते हैं बेटा question number 15 it is proposed to build a new circular park equal in area एक new circular park बनाना है जिसका area equal in area to the sum of areas of two circular parks of diameters 16 meter and 12 meter in a locality then the radius of new park age सबसे पहले तो statement को समझना बहुत जरूरी होता है यह कह रहा है कि उस locality में पहले से दो पार्क बने पड़े हैं और दोनों ने जितनी जगा घेर रखी है दोनों का जितना area है उनका combined area उनका combined area मिला कर एक नया बड़ा पार्क बनाना है तो उस बड़े पार्क का radius क्या होगा तो मालो बड़े पार्क का radius capital R है और इन छोटे पार्क का radius R1 और R2 है तो सुन लो एक पार्क का diameter 16 है तो radius कितना हो जाएगा 8 दूसरे का diameter 12 है तो radius कितना हो जाएगा 6 अब इन दोनों के area का sum इसके area के equal है तो यहीं पर बता देती हूं पाई R square is equal to पाई R1 square प्लस पाई R2 पाई तीनों में से कट जाएगा और R square is equal to R1 square प्लस R2 square आ जाएगा और R1 कितना है 8 है उसका square करोगे 64 R2 6 है प्लस 36 100 आ जाएगा तो बच्चे R square जब 100 आया तो under root करोगे तो R की value 10 आ जाएगी तो नए circle का जो radius है वो 10 meter आ जाएगा जो की option number A है ठीक है आप चलते हैं question number 16 पर 20 questions है हमारे section A के जो हम इस lecture में आज cover करेंगे इस question को आपने बड़े ध्यान से देखना है there is a square board of side 2A units ये एक square board है आपको दिखाई दे रहा होगा इसकी board की जो side है वो 2A है clear हो गया बहुत ध्यान से देखना circumscribing a red circle circle red है जैदेव is asked to keep a dot on the above said board किसी ने जैदेव को बोला कि भईया जाके इस board पे dot लगाओ the probability that he keeps the dot on the shaded region is सुन रहे है मेरी बात को एक बार फिर समझ लें थोड़ा बड़ा बना देती हूं मैं यहाँ पर इस diagram को कि पहले मैं बनाती हूं circle ये तो circle है red color का clear हो गया और इसके बाहर ये एक square है इसके बाहर ये एक square है और ये shaded area है सुन लो मेरी बात इसमें उसने dot लगाना है इस बात की क्या probability है तो probability क्या होती है favorable outcomes by total outcomes total outcome का मतलब है कि जैदेव के सामने पूरा board पड़ा है वो कहीं भी dot लगा सकता है तो total outcomes का मतलब है total area of the board board की side 2a है तो area कितना हो जाएगा 2a multiplied by 2a यानि 4a square तो ये तो हो गया total outcomes favorable outcome का मतलब है कि अगर हम square में से circle को minus कर दें तो ये मेरा जो shaded region है भाईया ये बच जाएगा ये उसके लिए favorable होगा तो अब आप उसको निकाल दो तो उसको निकालने के लिए circle का area चाहिए तो circle का diameter और square की side बराबर है तो diameter हो गया 2a तो circle का radius हो जाएगा a तो circle का area हो गया πाई a square clear है अब मैं यहाँ shaded area आपको दिखाना चाह रही हूँ अब सुन लो मेरी बात ध्यान से shaded area तो shaded area होगा circle area minus उल्टा बोल गई में square area minus circle area square में से circle को minus कर दो तो 4 minus pi a square यह हो गया favorable outcome यह हो गया total outcome तो probability क्या होगी favorable outcome यानि जहां उसने dot लगाना है उसने dot shaded area में लगाना है तो shaded area तो यह हो गया by total area दोनों को cancel कर दो और 4 minus pi by 4 यह probability आ जाएगी जो कि आपका option number B है फिर भी कोई doubt रहे तो मुझे जरूर बताएंगे आप comment box में तो 4 minus pi by 4 यह answer आ गया अब चलो question number 17 पर घ्यान से पढ़ना 2 cards of hearts and 4 cards of spades are missing from a pack of 52 cards जो 52 cards है ना उन में से 6 card गायब है 6 card गायब है तो बचे कितने 46 यानि favorable outcome तो 46 है तो यह दोनों तो वैसे ही cancel हो गए card गायब कौन कौन से है 2 heart के और 2 4 speed के अब देखते हैं क्या कहता है एक card is drawn at random from the remaining pack जो बच गए बच कितने गए 46 उन में से एक और card को निकाला what is the probability of getting a black card इन 46 में black कितने है यह इसाव लगाओ दो cards heart के थे जो की अपना खो गए है तो वो तो थे red और 4 जो spade के थे वो थे black यानि 4 black card गायब है 4 black card हमारे गायब है total black cards कितने होते हैं 26 4 गायब हो गए तो बच कितने गए 22 तो favorable outcome हो गए 22 total हो गए 46 तो probability हो जाएगी 22 by 46 यह आजाएगी आयब समझ में दोनो probability के थे clear हो गए होंगे 18 पर आजाएए 18 के लिए हमें थोड़ी जगा चाहिएगी the upper limit of the model class of the given distribution age इसकी upper limit बतानी है एक तो इसको continuous frequency distribution में बदलना पहले यह कहरा below 140 below 145, below 150 below 155, 60 and 165 तो सबसे पहले तो आपने इसको continuous में बदलना है अगर मैं यहाँ इसको लिखती हूँ थोड़ा सा और उपर करना चाहूँगी थोड़ा सा और ताकि हमें अच्छी जगा मिले लिखने के लिए अब मैं यहाँ लिखू below 140 145, 150 155 160 and 165 तो इनकी जो frequencies respectively वो यह है 29 40, 46 and 51 और मैं यह आपको बता दूँ these are cumulative frequencies तो इसके लिए अब आप क्या करो पहले हैं class interval बनाओ अलग से 0 to 140 142, 145 जब तक class interval नहीं होगा आप model class की अपर या lower limit कभी भी नहीं बता सकते हैं सुन रहे हैं मेरी बात को तो यहां पर दो तिन चीजें आपको सीखने को मिल रही हैं और यह हो गई आपकी frequency अब सुनो यह जो चार बच्चे हैं यह girls हैं girls हैं height में तो चार girls हैं इनकी height 140 cm से less है तो यह तो चारों ही आ गई यहां पर लेकिन जो यह 11 students हैं इनकी height 145 से less है अब 145 से less में वो बच्चे भी आ जाएंगे जिनकी height 140 से less है सुन लो मेरी बात बई 145 से नीचे height वाले 11 बच्चे हैं उनमें वो बच्चे भी include हैं जिनकी height 140 से less है ठीक है बई 145 से less है तो मालनो किसी की height 144.9 है किसी की 140 है किसी की 142.5 है इनमें वो बच्चे अगर किसी की height 139 है तो क्या वो less than 145 नहीं होगा किसी की height अगर 139 cm है तो क्या वो 145 से less नहीं होगा होगा लेकिन वो 140 से भी less है तो यहां doubling हो रही है यह 4 students यहाँ पर repeat हो रहे हैं तो इन 4 students को आप यहाँ minus करोगे 11 minus 4 करोगे तो इनकी frequency 7 आएगी अब 150 से नीचे 29 students हैं जिनमें यह सब हैं तो उन में से 11 students आप continuously इनको minus करते हुए चलोगे 29 में से 11 को minus करोगे 18 आएगा 40 में से 29 को minus करोगे 11 आएगा फिर आप 155 से less लोगे 155 से greater 160 तक 160 से less में 46 minus 40 आजाएगा 6 बच्चे आएगे और 165 से less में वैसे तो सारे हैं लेकिन 160 से 165 के बीच में जब मैं लेती हूँ तो 51 minus 46 5 आएगा यह आपकी exact बनती है frequency distribution table अब आपने इन में से model class की क्या बतानी है चेक कर लो अब एक बार इसमें मुझे model class की upper limit बतानी है तो पहले तो model class छाट लो model class कौन सी होती है वो class जिसकी frequency maximum हो maximum frequency है 18 उसके सामने यह class है 145 to 150 और उसकी upper limit कितनी है 150 तो मेरा answer 150 हो जाएगा अगर इसकी lower limit पूछता तो 145 आ जाता answer तो यह था question number 18 समझा रहा है अगर आ रहा है तो subscribe करे बिना channel पर से नहीं जाना है और ज़्यादा से ज़्यादा friends को आपने share भी करना है चलिए अब हम अपने दो assertion region based questions है उनको देखते हैं सभी बच्चों को पता होगा मैं फिर से repeat कर देती हूँ assertion region में क्या होता है आपको दो statements दी जाती है एक statement में assertion होता है दूसरी statement में कोई region होता है सुनलो यह कोई statement दे दी assertion करके और region करके तो सबसे पहले आपने दोनों को check करना है कि दोनों true है या false है लिख लिया अब अगर आपको ये चार answer में से एक answer देना है अगर assertion और region दोनों ही true है और ये region की वज़ा से assertion true हो रहा है region का यूज करते हुए assertion true हो रहा है region is the region for assertions truth चीक है समझ में आरी मेरी बात कि इस region की वज़ा से ही assertion हमारा true हो रहा है तो हम a option choose करेंगे लेकिन assertion और region दोनों true है लेकिन region का assertion से कोई लेना देना ही नहीं है उसका कहीं role ही नहीं है उसके true होने में तो फिर बेटा जी b option choose करेंगे a true है, r false है तो आप c choose करेंगे a false है, r true है तो आप d choose करेंगे तो सबसे पहले तो ये हर बच्चे के माइंड में clear हो जाना चाहिए exam center पे बैठके इनको पढ़ना नहीं है अब आजाओ अपनी पहली assertion पर statement number A पर total surface area of the top ये top है लट्टू है खिलोना है is the sum of curved surface area of hemisphere and the curved surface area of the cone ये कह रहा है कि भया तुमको जो ये लट्टू दिखाई दे रहा है टॉप दिखाई दे रहा है इसका जो total surface area है वो इस hemisphere का तो curved surface area निकाल दो और इसका भी curved surface area निकाल के जोड़ दो तो आ जाएगा क्या ये सही कह रहा है कि गलत कह रहा है हिसाब लगाओ कि टॉप का जो total surface area है वो दोनों curved surface area के sum से आएगा तो मैं आपको बता दूँ कि ये बात ये अपना examiner बिलकुल true कह रहा है क्योंकि दो curved surface मिलकर ये total surface अपनी बन रही है अब इसने region दे दिया क्या region दिया top is obtained ये जो top बना है ये जो top बना है that is obtained by joining the plane surface of the hemisphere and cone together ये ये plane surface है यहां इसका उल्टा सुने मेरी बात द्यान से की top का उल्टा पार्ट और इसका सीधा पार्ट के सब्सक्राइब करना है या नहीं है उसने बताया है बस तूथ या पार्ट को चूज़ करूंगी और यह हमारे आज के लेक्चर का लास्ट क्विस्चिन रहेगा सेक्शन नंबर यह हमारा यहां complete हो जाएगा कि क्या कहता है कि पहली असर्शन क्या कह रहा है असर्शन में क्या कह रहा है –5-5 by 2, 0-5 by 2 is in arithmetic progression अब यह हमें चेक करना है या नहीं है उसने बताया है बस truth या false हमने चेक करना है और दूसरा region में क्या कह रहा है कि the terms of an AP arithmetic progression cannot have both positive and negative rational numbers पहले तो हम इस AP को चेक करते हैं माइनस 5, जीरो नहीं, माइनस 5, माइनस 5 by 2, 0 and 5 by 2, तो चेक करो इन दोनों का डिफरेंस, A2 माइनस A1, माइनस 5 by 2, माइनस माइनस प्लस 5, 2 LCM आएगा, माइनस 5, प्लस 10, 5 by 2 आ गया, अब आप बेटा, A3 माइनस A2 निकालो, 0 में से माइनस 5 by 2 को माइनस करोगे, फिर 5 by 2, और इसमें से करोगे तो फिर 5 by 2, तो यह AP बन रही है, और यह बिल्कुल true है, अब यह नीचे कहरा है कि AP में positive, negative, did we rational number नहीं हो सकते हमारे सामने हैं, अरे यह AP है, यह AP है और इस AP में positive और negative दोनों rational number दिख रहे हैं, इसका मतलब यह नीचे वाली बात को बिल्कुल गलत कहरा है, यह false है, यानि जो region है वो हमारा false है, तो assertion true है, region false है assertion true है, region false है तो option number C is the correct option तो बेटा ये आपके sample paper का first section मैंने करवाया है आपको कैसा लगा मुझे comment box में जरूर बताएं अच्छा लगे like करें, share करें और channel को subscribe जरूर करना है Thank you